कल SDMA की मीटिंग थी स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी उसमें मुझे भी जाना था मैं नहीं जा पाया मनीज से सोधिया जी और अन्यमंत्रिगन गए थे LG साथ ने इसके धेक्ष्टा की थी वहाँ पे जो आकड़े प्रस्तुत किये गए सरकार द्वारा वो आकड़े दिखाते हैं कि आने वाले समय में दिल्ली में करोना बहुत तेजी से फैलने वाला है 15 जून को उमीद है कि 44,000 केस हो जाएंगे जो आज 31,000 केस हैं ऐसा अनुमाने कि 15 जून तक 44,000 केस हो जाएंगे 30 जून तक 1,000,000 केस हो जाएंगे 15 जुलाई तक 72,000 केस हो जाएंगे और 31 जुलाई तक लगबग 5,000,000,000 केस हो जाएंगे दिल्ली में टोटल और इसको देखते हुए 15 जून तक हमें 6,681 बेड्स की जरूरत पड़ेगी 30 जून तक 15,000 बेड्स की जरूरत पड़ेगी 15 जुलाई तक 33,000 बेड्स की जरूरत पड़ेगी 31 जुलाई तक 80,000 बेड्स की जरूरत पड़ेगी तो चुनौती बहुत बढ़ी है इसमें सबसे पहले तो अपने को ये करना है कि अपने आपको हमें सब को करोना से बचाना है इसे अब जनान दोलन बनाना है तीन बातों को हमें मास्क पहन के घर से निकलना है हमें बार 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 हाथ धोने है सेनिटाइज करने हैं और सोशल डिस्टंसिंग करनी है अभी तक हम कहते थे कि हमें करना है अब हमें ये भी करना है कि अगर कोई नहीं कर रहा तो उनसे हाथ जोड़ के विंति करने है कि भाई साब आप भी कर लीजिए आपकी सेहत के लिए भी अच्छा है और दूसरों की सेह अपने को बनाना है सब को खुद भी करना है और दूसरों से भी करवाना है जैसे और इवन में हमने जनामदोलन किया था ना और इवन में हम भी करते थे और अगर कोई फॉलो नहीं कर रहा तो गाड़ी रोग के शीशा नीचे करके उसको कहते थे कि भाई साब घर चले आपको जनामदोलन बनाना है अपने को अपने स्वास्थ के लिए ये ज़रूरी है जितना इसको फॉलो करेंगे उतना चांसे कम हैं कि आपको करोना होगा दिली की कैबिनेट ने निरने लिया था कि कोरोना कोरोना के दोरान दिली सरकार के अस्पतालों में दिली में रहने वाले लोगों का इलाज हो, क्योंकि जैसे मैंने अभी आपके सामने बताया कि आने वाले समय में बेड्स की बहुत ज़रूर पड़ेगी, सोमवार को केंदर सरकार ने दिल्ली की कैबिनेट के उस निर्ने को पलट दिया, और केंदर सरकार ने, अलजी साहब ने आदेश चारी किया है कि दिल्ली के हर हस्पताल में सबका इलाज किया जाएगा.